लीगन ने क्योंग्जू का सिर पकड़ रखा होता है और वो दोनों एक दूसरे कोई देख रहे होते हैं वहीं डॉक्टर तै की गॉल्फेंड क्योंग्जू और लीगन को बाहर देख लेती है तो वो चिप जाती है क्योंग्जू बार बार लीगन से कहने लगती है कि मेरा सिर छोड़ो पर वो छोड़ ही नहीं रहा होता है तभी वहाँ पर डॉक्टर तई आता है और कहता है तुम ये क्या कर रहे हो जल्दी से क्योंग्जू का सिर छोड़ो लीगन देखता है कि डॉक्टर तई की गर्ल्फिंड वहाँ से चली गई है तो वो उसको छोड़ देता है क्योंग्जु कहती है आखिर तुम्हें हो क्या गया है आज के बाद मुझे कभी भी टच मत करना समझे डॉक्टर तई कहता है मैं तुम्हें वर्ण कर रहा हूँ आज के बाद तुमने फिर से क्योंग्जु को परिशान किया तो तभी लीगन गुस्से में कहता है तो तुम क्या कर लोगे अब डॉक्टर तई उससे request कर रहा है तो क्योंग जू जरा भी नहीं सुचती और हां कर देती है वो डॉक्टर तई के साथ डिनर करना चाहरी होती है पर डॉक्टर तई ये कह कर चला जाता है कि उसको बहुत जरूरी काम करना है मतलब कि अपनी girlfriend का काम क्योंग जू को सौप कर वो खुद अपनी girlfriend के साथ मज़े करने चला गया लीगन ने सारी बाते सुन ली थी तूओ क्योंग जू के पास आता है और उसका हाथ पकड़ कर कहता है चलो मेरे साथ तुम उससे कह दो कि तुम overtime नहीं करोगी पर क्योंग जू कहती है मुझे नहीं जाना मेरा हाथ चोड़ो तो लीगन कहता है ये तुम्हारा काम नहीं है पर क्या तुम फिर भी करने वाली हो क्योंकि उस डॉक्टर ने तुमसे कहा है क्योंग जू लीगन को कुछ ऐसी बाते भी कहती है जिससे उसको बहुत बुरा लगता है वो बहुत सैड हो जाता है क्योंग जू कहती है तुम मेरे आस पास भी मताना इतना केकर वो चली जाती है पर रात को जब वो काम कर रही होती है तो उसको रियलाइज होता है कि उसने लीगन को कुछ जादा ही सुना दिया था तो वो काफी जादा रिग्रेट फिल करने लगती है सुबह जब क्योंग जू लैब में आती है तो टेबल पर उसके लिए कौफी रखा होता है उस कॉफी पर एक नोट भी चिपका होता है जिससे हमें पता चलता है कि वो कॉफी डॉक्टर तई यहां पर रख कर गया था फिर हम लीगन को उसके घर पर देखते हैं वो नहारा होता है तो तबी लीशिन अपना रणिंग कंप्लीट करके घर वापस आता है लीगन जब पहनने के लिए कपड़े चूज कर रहा होता है तो लीशिन से क्याता है मैंने अपना वालेट और फोन हर जगे ढूंडा पर वो मुझे कही नहीं मिले कितनी अजीब बात है ना इसलिए तुम्हारे क्रेडिट कार्ड से मैं अपनी लिए नया फोन खरी दूँगा और जब तक मेरा वालेट नहीं मिल जाता मैं तुम्हारा क्रेडिट कार्ड यूज करने वाला हूं और लीशिन उसको मना भी नहीं करता है लीगन हॉस्पिटल में बता कर नहीं आया होता है तो लीशिन प्रोफेसर हां को कॉल करके इंफॉर्म कर देता है लीगन बाहर जाने के लिए घर से बाहर निकलता है तो बाहर गूबोंग खड़ा होता है दरसल गूबोंग को लीशिन ने फोन करके बुलाया होता है ताकि वो हर वक्त लीगन के साथ रहे और कोई भी गड करने लगती है पर तब ही वहाँ पर दो लड़की आकर सयान को छेड़ने लगते हैं साथ ही उस ओल्ड लेडी को भी परेशान करते हैं पर सयान उन लड़कों से कुछ नहीं कहती है और उनको इग्णूर करके ओल्ड लेडी की मदद करने लग जाती है वही पास में हम क्योंग मिस्टर होंग ली सिन के लिए नए जूते लेकर आते हैं और उसको पहना लेने को कैते हैं जूते हैं कि क्या उसने चासियोन से contract sign करवा लिया लीगन कहता है मुझे पता चला कि चासियोन यहीं पर practice कर रही है तो मैं उससे contract को लेकर ही बात करने आया हूँ अगर मैंने चासियोन से contract sign करवा लिया तो आपको अपना promise पूरा करना होगा मिस्टर हॉंग कहते है तो मिसकी जरा भी चिंता मत करो क्योंकि मैं अपनी बात से कभी नहीं पलटता फिर लीगन चासियोन से मिलता है जो कि उससे पूछती है कि क्या वो ठीक है लीगन उसको बताता है कि वो अब ठीक है और ये भी कि वो यहाँ पर बिग पिक्चर एजनसी का कॉंट्रैक्ट उसके साथ डिसकस करने आया है चासियोन केती है मेरी विश थी कि मैं आपके साथ टेनिस खेलू तो क्या आप ट्राइ करना चाहेंगे हम दोनों एक ही टीम में रहेंगे और अगर हमने एक भी सेट जीत लिया तो मैं कॉंट्रैक्ट शाइन कर दोंगी ली गन इसके बार में थोड़ा सोचता है और हां कर देता है ली गन चासियोन के साथ खेलना स्टार्ट कर देता है वही ली सिन का समी फाइनल मैच भी स्टार्ट हो जाता है पर ली गन आज 15 साल बार टेनिस खेल रहा है जिसकी वज़े से वो बहुत गंदा खेलता है और वो हार जाता है क्योंग्जू की निंद खुलती है तो उसको पता चलता है कि वो कुछ जादा ही सो गई वो जल्दी से प्रोफेसर हान को कॉल करके पूछती है क्या उन्होंने लीगन का थेरेपी सेसन स्टार्ट कर दिया है प्रोफेसर हान बताते हैं कि उन्होंने सेसन पोस्पोन कर दिया है क्योंकि लीगन ली सिन के टुनामेंट में गया है क्योंग्जू कहती है आपने उसको बाहर जाने की परमीशन क्यों दे दी वही सयान एस्टेडियम पहुँचती है तो वो लीशिन का पोस्टर देखती है जिसको वो मारकर से बिगाड देती है जिससे हमें समझ आ जाता है कि शायद वो लीशिन को जानती है और वो उससे गुसा है उसको ऐसा करते हुए लीगन देख लेता है पर वो उससे कुछ नहीं जूते पहने थे जिसकी वज़से वो थोड़ा स्लो हो गया था क्योंकि उन जूतों में वो कमफर्टेबल नहीं था पर ये बात वो अपनी मॉम को नहीं बताता है क्योंकि ये जानने के बाद वो और जदा गुसा करेंगी उसकी मॉम कहती है बहुत सारी लोगों ने तुमसे उमीदी लगा रखी है इसलिए कुछ भी ऐसा मत करो जिससे तुम्हारी रेप्यूटेशन खराब हो हम क्योंक्जू को बाहर खड़ा देखते हैं जो की सारी बाते सुन लेती है वो ली सिन को काफी उदास देखती है जिससे उसको ली सिन के लिए काफी बुरा लगने लगत आती है वो उसके साथ तोबो की और मिंट चोकलेट खाने जाती है और साथी वो उसका थेरपी सेसन भी ले रही होती है वो उसको समझाती है कि हर बार दूसरों का कहा मानना जरूरी नहीं है तुम्हें खुद के उपर इतना ज़्यादा प्रेशर नहीं लेना चाहिए तुम खुद के बारे में जरा भी नहीं सोचते हूँ तुम्हें जिन चीजों से खुशी मिलती है कभी कभी वो भी कर लिया करो वो ली सिन से और भी काफी कुछ कहती है और उसको बहुत अच्छे से समझाती है उन दोनों को बात करती करते राथ हो जाती है वही लीगन चोड़ने आता है ली सीन के चेरे पर कुछ लगा होता है जो कि क्योंग जुखो साफ कर De Bringing काफी सुर्स पर करने लगा हुता है तो वह किूंग जुको आज के लिए ठाइहता है तो नंटिफिकेशन आता है कि एक बी बीफ स्टूलने में उसके ट क्रेजिट का ये शून के रहे हैं लेसके लिगन के बार हivi उसकी न,- लेसे जूकरंग्जु को आवाज देने लगता पर लिगन वहathi और अगर उसको गिरा देता यह और खुद भी गर जाता है जिसकी वज़ से जूकर उन Phi लोहां चो अन दोनों को नहीं देख पाती है वो Lee Sin से पूछता है कि उसको चोट तो नहीं लगी Lee Sin कहता है तुमने तो कहा था कि तुम होस्पिटल में नहीं हो तो यहां कैसे आ गए लीगन उसे की रिंग मांगता है और उसको बताता है कि वो की रिंग नर्स किम की है यह सुनने के बाद Lee Sin उसको की रिंग दे देता है वो दोनों वहीं जमीन पर लेट जाते हैं और एक दूसरे से बात करने लगते हैं लीगन उसको बताता है कि आज उसने काफी सालों बाद टेनिस खेला और उसको काफी अच्छा लगा वो दोनों बच्पन की बातों को याद करने लगते हैं बच्पन में जब Lee Sin कोई भी गेम हार जाता था तो वो बहुत ज़ादा रोता था तो लीगन उसको मोटिवेट करता था हमें ये भी पता चलता है कि उस वक्त लीगन का सपना दुनिया का सबसे बड़ा टेनिस प्लेयर बनना था लीगन कहता है जीत और हार में अगर तुम हार भी गए तो इससे क्या ही हो गया जब मैं टेनिस खेलता था तो खुद पे जरा भी प्रेशर नहीं लेता था मैं बस वही करता था जिससे मुझे खुशी मिलती थी इसलिए हर बार जीतना जरूरी नहीं होता है जरूरी उस काम को करना होता है जिससे आपको खुशी मिले ये बात सुनकर लीशिन को काफी अच्छा लगता है लीगन कहता है मैं अपना सपना पूरा नहीं कर पाया इस बात का मुझे अफसोस है तो लीसिन कहता है अगर ऐसी बात है तो मैं तुम्हारा सपना पूरा करूँगा मैं तुम्हारे लिए दुनिया का सबसे बड़ा टेनिस प्लेयर बनूँगा लीगन हसने लगता है और कहता है तुम मेरा सपना क्यों पूरा करोगे तुम्हारा जो सपना है तुम्हें उसको पूरा करना चाहिए देखो जरूरी नहीं है कि हमें जो चाहिए वो हमें मिलेगा ही हम हर चीज अचीव नहीं कर सकते हैं हम बस उन चीजों को पाने के लिए अपना बेस्ट दे सकते हैं लीगन की बातों से ली सिन काफी कुछ सीखता है फिर हम क्योंग्जु की मॉम और सयान को बात करते हुए देखते हैं क्योंग्जु की मॉम की बातों से हमें पता चलता है कि जब क्योंग्जु छोटी थी तो वो बहुत खुश रहती थी, लोगों की बहुत परवा करती थी, पर जिस दिन उसने अपने डैड का मुर्डर होते हुए देखा था, उस दिन के बाद वो एक अलग इंसान ही बन गई, वो लोगों को दिखाती है कि वो बहुत cold-hearted इंसान है, पर असल में अंदर से वो बहुत ही soft-hearted इंसान है, रात को जब लीगन की नींद खुलती है तो उसके चेहरे पर जो cut लगा था, वहाँ पर bandit लगा होता है, जिससे वो काफी सोच में पढ़ जाता है कि ये किस ने किया अगले दिन जब नर्स लीगन को देखने आती है तो वो सो रहा होता है तो नर्स चली जाती है, पर हमें पता चलता है कि वो लीगन नहीं बल की गूबॉंग है, वही लीगन चासियोन के साथ मिस्टर हॉंग से मिलने आया होता है, मिस्टर हॉंग के सामने ही चासियोन contract paper sign कर प्रोफेसर हान और डिरेक्टर को मिनिस्टर के साथ खाना खाते हुए देखते हैं मिनिस्टर कहते हैं मैं यहाँ पर बजट अप्रूबल के बार में बात करने वाला था पर मैंने सुना की डकुमेंट्स अब तक रेडी नहीं है जो की यूके से भीजा गया था क्योंग जू यह बात भूली गई थी कि उसका लगेज लीगन के साथ एक्सचेंज हो गया था वो उसने वापस लिया ही नहीं मिनिस्टर उनको आज रात तक का ही टाइम देते हैं डकुमेंट्स जमा करने के लिए अगर वो लोग टाइम पर जमान नहीं कर पाये तो उनका कुछती है पर तभी उसको याद आता है कि आज तो उसका फाइनल मैच है तो क्योंग जु उसकी मों को कॉल करती और उस लगेज के बारे में सारी बात बताती है घर पर कोई नहीं है तो लीगन की मॉम क्योंगजु को घर का पासथ वर्ड सेंड कर देती है तो क्योंगजु जल्दी से रूम में जाती है जहां पर उसको अपना लगेज मिल जाता है तो वो जल्दी से अपना लगेज लेकर जाने लगती है पर उसी वक्त लीगन घर आ जाता है और वो क्योंगजु को देख लेता है वही फाइनल जीतने के बाद लीशिन घर आ रहा होता है तो सयान उसका रास्ता रोकती है, सयान उसको देखकर स्माइल करने लगती है सयान को देखकर लिशिन शॉक दे जाता है और यहीं पर एपिसोड इससे वेंग खतम हो जाता है तो गाईज ये एपिसोड आपको कैसी लगे मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा अगर मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा और आगे के एपिसोड देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा तो मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में टेक केर, बाई बाई